हेलो फ्रेंड्स मैं डॉफ्र नीलम आपका अपनी चनल स्टडी और रिसर्च में स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स आज हम स्टडी करने जा रहे हैं इतिहारी और यह स्टडी होती है डिस्क्रिप्टिव में में और इसे में जो टॉपिक चल रहा है वो है विजय नगर और यह पार्ट 3 है अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाहिए वहाँ पर डिस्क्रिप्टिव स्टडी के नाम से प्लेलिस्ट क्रियेट किया हुआ है और लिंक दिया गया है लिंक के माध्यम से आप इन सभी वीडियो को देख स लगते हैं इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन की घंटी को जुरूर प्रेस का ले ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अप्लोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके तो हमें स्टेडी करनी थी विजय नगर साम विजय नगर की प्रशाशनिक वसामाजिक स्थिति के बारे में चार राजवन्ष इसके अंतरकत थे जिनकी स्टेडी हैं पहले ही कर चुके हैं तो प्रशाशनिक व्यवस्था विजय नगर में राज संत्रात्मक शाशन व्यवस्था थी एबं राजित था, शाष्ण की समस्त सक्तियों कश्रोत राजा राए कहलाता था तो राए बहुत ही इंपORTENT है, राजा राए कहलाता था, राज की समस्त, राज की सबतांग विचार्धारा पर भी जोर दिया जाता था यहाँ पर प्रशाशनिक इकाया दी गई है मंडलम जो की प्रांथ होता था कोटम या वल नाडू जिसे जिले कहते थे नाडू परगना मेला ग्राम यानि 50 ग्राम को मेला ग्राम कहा जाता था उर तो यह ग्राम हो जाता है तो बड़े से छोटी की क्रम में ये दिया गया है सबसे छोटा उर मेला फिर ग्राम होता था फिर नाडू, कोटम या वल नाडू, फिर लास्ट में मंडलम तो नेट और बीजीटी की एक्जाम में मुसली इस पर क्रम व्यवस्थित करने के लिए आता है बड़े से छोटे या छोटे से बड़े की तरफ इसको व्यवस्थित करना होता है राजा नागरिक सैने तथा न्याय संबंधी मामलों का सर्वोच अधिकारी होता था तथा प्राया सामाजिक जगडों को सुलजाने के लिए हस्ता छेप भी करता था कृष्ण देव राय ने अपनी पुस्तक अमुक्त माल्याद में कहा कि एक मूर्धा विश्शक्त राजा को सर्वता धर्म को द्रश्टी में रख का शाशन करना चाहिए राजा के ठीक बाद युवराज का पद होता था जो राजा का जेश्ट पुत्र अत्वा उसके ना होने पर राज परिवार का कोई योगतम पुरुश होता था तो वंश परंपरा के अनुसार उनका शाशन चलता था युवराज की निवति के बाद उसका राजविशेक किया जाता था जिसे युवराज पट्टा भी शेकम कहते थे तो ये जरूर ध्यान रखे युवराज पट्टा भी शेकम कहा जाता था राजविशेक की जो प्रक्रिया होती थी उसे राज परिशद नामक संस्था राजा की सत्ता को नियंतरित करती थी तथा उसे विभिन नीतियों पर सलाह देती थी राज परिशद ही राजा का अभिशेक करती थी तथा प्रशाशन संचालित या चलाती थी प्रशासनिक कारियों के लिए एक मंद्री परशद भी होता था जिसके सदस्यों की संख्या 20 थी तो मंद्री परशद की जो संख्या थी वो कुल 20 थी इनका प्रमुख अधिकारी प्रधानी या महाप्रधानी होता था इसी को सभा नायक भी कहा जाता था विद्वान राजनीती में निपूर्ण 50 से 70 वर्ष की आयू वाले तिथा स्वस्थ व्यक्तियों को ही मंद्री परशद का सदस्य बनाय जाता था विबिन अधिकारियों की विशेश स्रेणी को दंड नायक कहा जाता था दंड नायक को सेनापती, न्याइधिस, गवर्नर या प्रिशाशनिक अधिकारी आदी भी बनाया जा सकता था विदेशी यातरी अब्दुलरजाक तथा नोनिज दोनों ही एक सची वाले का उलेक करते हैं सची वाले के अधिकारियों, राय समन सचीव और करनी कम एकाउंटेंट आदी होते थे तो राय समन सचीव होता था, तो ये थोड़ा सा इंपोर्टेंट है, राय समन सचीव कहलाता था और करनी कम एकाउंटेंट विजे नगर सामराज्य प्रशाशनिक सुजाओं के लिए मंडलम अत्वा प्रांतों में विबक्त किया गया था सामान्यता प्रांतों पर राज परिवार के सदस्यों को गवर्नर के रूप में न्यूक्त किया जाता था ये दिय पी कभी कभी कुशल एवं अनभवी दंड नायकों को भी राजपाले बना दिया जाता था गवर्नरों का कारेकाल निर्धारित नहीं होता था, मतलब कितने भी साल तक वे अपने पद पर कारे कर सकते थे, वह पुराने कारों को माफ कर सकता था, नए करों को लगा सकता था, कर का भी अधिकार गवर्नरों को दिया गया था, वो अपने अमसार कर लगा या हटा सकते थे सिक्के चला सकता था और भूमी दान आदी दे सकता था तो ये बहुत ही important काम है देखिए कर्व का भी कारे भार था सिक्के चलाने का और भूमी दान आदी दे सकता था नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं केंद्रिय सरकार प्रांत के प्रशाशनिक मामले में तब तक हस्ता छेप नहीं कर सकती थी जब तिक अतिदिक आवश्यक्ता ना हो गई हो प्रांत में कानून एवर व्यवस्था बनाए रखना तथा प्रांत के राज्यसु का एक नरधारित अंज भेजना गवर्नर का करता भी था इसके लिए वे अपना एक सचिव या एजेंट केंद्रिय सरकार में रखते थे नायकार व्यवस्था या आयंगर व्यवस्था तो इस पर काफी कोश्चन बनते रहते हैं आयंगर और नायकार की व्यवस्था के ओपड़ तो चलिए इसे देख लेते हैं यह क्या है व्यवस्था विजय नगर कालीन सेना नायकों को नायक के नाम से जाना जाता था जो वस्था भू सामन्त होते थे जिनें राजा वेतन के बदले उनके अधिनस्त सेना के रख रखाव के लिए विशेश भू खंड देती थी जो आमरम कहलाते थे तो नायक और आमरम के उपर कोश्चन बनता हैं कौन थे तो यह थोड़ा सध्यान रखें आगे चलते हैं आमरम भूमिका उप्योग करने के कारण ये अमर नायक से अमर नायक कहलाते थे साथ ही इन्हें पलाई यागार अथ्वा पाली गर्भी कहा कहते थे अमर नायकों की सरवाधिक न्यूक्ती तमिल नाडू में हुई थी अमर नायकों के दो प्रकार की करतव थे इन्हें अपने छेत्र में प्राप्त आय के एक अंश को केंद्रिय खजाने में जमा करना परता था तथा दूतिया इसी भूमिकी आय से राजा की सहायता के लिए एक सेना रखनी होती थी जिसका अमर नायकों के दो प्रकार की करतव होते थे इन्हें अपने छेत्र से प्राप्त आय के एक अंश को केंद्रिय खजाने में जमा करना परता था तथा दूतिया इसी भूमिकी आय से राजा की सहायता के लिए एक सेना रखनी होती थी ज इसका निर्धारन राजा स्वयम करता था आमरम भूमी में शांती और स्विवस्था बनाए रखने का दाय तो भी इन्हीं का था तथा छती पूर्टी भी इन्हें ही करनी होती थी अपने कारे में अच्छम रहने पर नायकों कोशारीरी ग्रूप से दंड किया जा सकता था गवर्नर वा अमर नायक में एक विशेश अंतर था कि राजपाल को दंड नायक कहा जाता था तता वे ब्रामहर जाती से समवध होने के दृष्टांत नहीं है मतलब वो ब्रामहर जाती से नहीं होते थे जितने भी देखे गए हैं नायक के पद धीरे धीरे अनुवान शिक्त होते गए नायक दो प्रकार के अधिकारिक केंदर में रखते थे एक वो सेना का सेना पती दूसरा उनका प्रशासनिक एजेंट जिसे इस्थाना पती कहा जा वितिय साधनों अवं सैनिक शक्ती से युक्त अमर नायकों की उच्छ खलता को रोकने के लिए अच्छुत देव राय के समय में संपूर्ण दच्छड भारत में महा मंडलेश्वर नामक अधिकारी की नियुक्ति की गए कहा पर निक्ति हो थी दच्छड भारत में महा मंडलेश्वर के अधिकारी की निक्ति हो थी आयंगर व्यवस्था इस्थानिय प्रशाशन से संबद्धित थी इस व्यवस्था के अनुसार एक स्वतंत्र इकाई के रूप में प्रतेक ग्राम को संगठित किया जाता था तथा इस ग्रामीड शाशकिया इकाई पर शाशन करने के लिए सरकार द्वारा बारा व्यक्तियों को निक्ति किया जाता था राजस्वी देखते हैं विजय नगर सामराज की आई का मुख्य श्रोत भूमी कर था भूमी के अत्रिक्त संपत्ति कर व्यापारी कर व्यावसाइक कर उद्योग कर सामाजिक सामुदाई कर और्थ डंड से प्राप्त धन भी आई के साधन थे लगान के लिए भूमी की चार सेणिया थी सीचित, शुष्क, उद्गार और वन लगान की दर एक बटा तीन से एक बटा छे तक थी ब्रामणों से भूरा ज़से एक बटा बीस तरहां मंदिरों से एक बटा तीस प्रतिशत लिया जाता था वैवाहिक समारोह के आयोजन पर भी लगान आयोजन पर भी कर लगता था, जिसे दोनों पक्षों से वसूल किया जाता था यदिप प्रिष्ण देवराय ने विद्वा विवा से कर समाप्त कर दिया था कर्वसूली के लिए ठेकेदारों की प्रथा थी और कर्व का भुगतान नगदी अत्वा अनाज दोनों में हो सकता था भूमिकर को विस्ट कहा जाता था ये बहुत इंपोर्टेंट है और नेट के कोश्चन में आया हुआ प्रश्ण है कि विस्ट क्या है तो ये भूमिकर कर था संकल्पना टाइप की कोश्चन आते हैं तो उसमें विस्टी का काफी बार पूछा गया है तो भूमिकर था वित्तिय विभाग जिसके अंतरगतर राज़स व प्रशाशन आता था जो अथावन अत्वा अठवन कहलाती थी बारा शाशकिया अधिकारियों का समो ही आयंगर कहलाता था तो आयंगर की डेफिनेशन जो बनेगी वो बारा शाशकिया अधिकारियों के जो समो था वो आयंगर कहलाता था आयंगरों के पद अनुवांशिक होते थे तथा वे अपने पदों को बेच या गिर्वी भीर रख सकते थे इसकी जानकारी के बिना ग्राम की संपत्ति को ना तो इस्थानांत्रित किया जा सकता था ना ही दान दिया जा सकता था कर्णिक कर्णिक नाम का अधिकारी आयंगर भूमिक की खरीद या विक्री या लिखा पढ़ी था उससे संबंदित दस्ता वेजो को तयार करता था कई ग्रामों का समूह नाडू कहला था नाडू हम पहले ही पढ़ चुके हैं कई ग्रामों का समूह कड़िक अधिकारी थोड़ा देख लीजे नामक अधिकारी, आयांगर भूम की खरीद या बिक्री या लिखा पढ़ी तो था उससे समबंदित को नात्त्वर कहा जाता था नात्त्वर के कार्यों की देख रेख के लिए केंद्रिय कार्य प्रत्निदी होता था जिसे महा नायका चार्य कहते थे सैनिक संगठल देख लेते हैं विजे नगर सामराज का सैनिक विभाग कंदाचार कहलाता था कंदाचार का प्रमुख अधिकारी दंड नायक था राजा को सेना रखने की अतरिक्त नायको पालीगरों एवं प्रांत पत्यों को भी सेना रखने का अधिकार था सेना में पैदल, अशरोही, हाथी दल तीनों ही सामिले थे विजय नगर सामराज में पुर्थगालियों की सहायता से बारूत का प्रियोग भी होता है तो ये बहुत इंपोर्टन्ट है कि बारूत का प्रियोग पुर्थगालियों के सहायता से प्रारब हुआ सामाजी जीवन इसमें सामाजिक व्यवस्था सैधान्तिक रूप से शास्त्रिय परंपराओं पर आधारिती विजयनगर अभिलेख में राजिकर्तव्यों से संबंधित दो वाक्यांशो वर्णा, श्रम, धर्म, सग, लानू, पालिक, सुत, एवं कल्यान की रक्षा करने का उ उलेख मिलता है, वर्ण अश्रम व्यवस्था के दोतिय अंग में छत्रियों का उलेख नहीं मिलता है, जनता का अधिकांश भाग शेट्टी या चेट्टी थे जो व्यापार कारे करते थे, दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर पांचाल कहा जाता था, जुलाहे कै को लार कह खलाते थे, तो वर्ट्स पर जरूर ध्यान रखिए, क्योंकि इस से रिलेटेट काफी कोशन नेट में बनते हैं, इस काल में उत्तर भारत के लोग दच्छन भारत में जाकर बस कहे थे, जिसे बड़ वाला कहा जाता था, विदेशी यात्री के विवरण तथा समकालिक अभ मनुशी के क्रय विक्रय को बेस बग कहा जाता था, जो व्यक्ति रिण दाता को रिण नहीं देता पाता था, दिवालिया हो जाता था, उसे प्राया रिण दाता का दास होना पड़ता था, इस्तरियों को भोग की वस्तु समझा जाता था, उच्छ कुल की इस्तरियों को पर प्रयाप्त शिक्षा दी जाती थी। मंदिरों में देव पूजा के लिए रहने वाली इस्तरियों को देवी दासी कहा जाता था और इन्हें आज जीवी का के लिए या तो भूमी दी जाती थी अत्वा नियमित वेतन दिया जाता था। गड़ी का हैं धनाधी या विशेश अधिकार प्राप्त होती थी तता समाज में इन्हें हेय दृष्टी से नहीं देखा जाता था। प्रशाशन में भी इनका ग्रहन करता था। विजे नगर कालीन 1354 इसवी में अभी लेख में माल गौडा नामक महिला द्वारा सती होने का उलेख प्राप्त होता है। डू आटो बार्बोसा लिखता है कि सती प्रथा लिंग आयतो चेटियों एवं ब्रामणों में प्रचलेते नहीं थी। सती होने वाली इस्त्री को याद में पाशान इसमारक लगाए जाते थे। मंदर मठ एवं अग्रहार सिक्षा के केंद्र थी। अग्रहारों में मुखिता वेदों की शिक्षा दी जाती थी। विजय नगर सामराज्य में सामाजिक समस्याई भी थी। देवराय दुदिये के समय के अभी लेखों से ग्यात होता है कि ब्रामण समुदाय के लोगों ने मिलकर दहेज को अवैधानिक घोशित किया तिथा राज्य ने इसे स्विक्रत प्रदान कर दिया। अभी लेख में कहा गया है कि जो पिता धन देगा और जो धन को स्विकार करेगा वह राजा द्वारा दंड का भागी होगा। स्री रंग दुतिय के शाशनकाल के एक अभी लेक में कुछ गाओं के निवासियों को यह आदेश दिया गया कि वे तीन दस्तकार समुदाय लोहर और स्वर्णकार के साथ दुर्व्यवहार ना करें ना ही उनके विशेशा हिदिकार से वंचित करने का प्रियास करें। बार्बो साब बतलाता है कि राज ऐसी सुतन तरता देता है कि प्रतेक मनुश्य बिना किसी खीज और जाच परताल की वह इसाई, यहूदी, मूर, अत्पा, हिंदु है अपने धर्म के अनुसार कहीं आजा तथा रह सकता है। यहां लास्ट में मैं आपको एक टेबल दिखा रही हो और यहीं हमारा जो है चैप्टर विजयनगर का समाप्त हो जाएगा। तो यहां पर जो है विदेशी यात्री दिये है गया है और किस वोईश आए और कौन से शाषक थे। इस पर कोशन काफी नेट में आपका PGT PGT में बनता है कि कि निकोलो कॉंटी किसके शाषनकल में आया था so 요로 कॉंटी जो कि इटली का यात्री था 1420 में देवराय प्रथम के समय आया फिर दोमिंगो पायस पुर्तगाली जो कि 1515 में कृष्ण देव राय के समय आया बार्बोसा जो कि पुर्तगाली था 1516 में कृष्ण देव राय के समय आया और सीजर फैडरिक दुतिय यह भी पुर्तगाली था 1515 में सदा शिव राय की समय में आया था तो यह बहुत ही important table है तो इसको ध्यान से देख लीजिए आप चाहिए तो वीडियो को pause करके आप इसे write कर लीजिए तो प्रेंट्स यहां हम आ गये हैं descriptive study की playlist में अगर आपने नहीं देखा है तो आप description box में जाएए वहाँ पर net jrf pgtt history descriptive study के नाम से playlist create किया गया है और उसमें आपको यह सारे वीडियो उसके link मिल जाएंगे जो कि हमने start किये थे प्राची नितिहास से तो इसके मादियम से आप अपने study को और अच्छा कर सकते हैं यह मैं आपको इक पर scroll करके दिखा देती हूं इसके अलावा अगर आपक description box में ही इन सब के link दिए गया है old paper net के मिल जाएंगे pet के मिल जाएंगे तो एक बार आप description box जरूर चेक करिए और इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बैल आकर कि घंटी को जरूर प्रस कर लिए ताकि इस